गुड मॉर्निंग अनुराग, बताइए क्या कुछ खास अनाउंसमेंट हो सकते हैं बजट में, किस सेक्टर को लेकर?
देखिए, Banking Sector को लेकर बजट में कई सारी सौगात मिल सकती है और जिस तरह से हमने देखा है कि डिजिटल ट्रांजैक्शन, डिजिटल banking पे काफी ज्यादा फोकस है सरकार का भी और डिजिटल पेमेंट्स में जो है देश ने सारे रिकॉर्ड तोड़ दिए और नई हाइट्स जो है डिजिटल के अंदर देश बना रहा है। तो वहां पर जो है बैंकों के द्वारा काफी बड़ा निवेश किया जा रहा है। अभी तक डिजिटल पेमेंट्स में बैंकों ने काफी निवेश किया था और अब जो है डिजिटल लेंडिंग के अंदर बैंक जो है वो काफी बड़ा इन्वेस्टमेंट कर रहे हैं। तो वहां पर इन्वेस्टमेंट करने पर टैक्स रियायत जो है वो बैंकों को मिल सकती है। बजट के अंदर इसको लेकर बड़े ऐलान हो सकते हैं कि जो डिजिटल निवेश पर बैंक खर्च करेंगे डिजिटल इन्वेस्टमेंट पे, तो वहां पर टैक्स रिबेट उनको मिल सकती है। तो ये एक बड़ा ऐलान जो है बजट में आ सकता है, इसकी संभावना है। इसके अलावा जब मार्च 2020 के अंदर लॉकडाउन की शुरुआत हुई थी तो सरकार के द्वारा ईसीएलजीएस स्कीम शुरू की गई थी। जो भी छोटे कारोबारी है, एसएमईज है, उनको वर्किंग कैपिटल वगैरह की रियायत देने के लिए, तो ईसीएलजी स्कीम को काफी अच्छा प्रतिसाद मिला है। अभी तक 3 लाख करोड़ के जो है लोन डिसबर्स हो गए हैं और इसकी जो मियाद है वो मार्च 2022 के अंदर खत्म हो रही है। लेकिन हमारी जो जानकारी है कि इसमें बैंकों के द्वारा भी निवेदन किया गया है और सरकार इसको और बढ़ा सकती है, 30 सितंबर 2022 तक इसका एक्सटेंशन कर सकती है, क्योंकि ओवरऑल अलॉटमेंट जो था वो 4.5 लाख करोड़ का था, तो वहां पर अभी भी लिमिट जो है उसमें स्पेस बचा हुआ है। तो ये काफी एक बड़ा हो, ऐलान होगा। जिस तरह से हमने देखा है कि अभी जनवरी के अंदर थर्ड वेव से थोड़ा बहुत जो छोटे कारोबारी है उनको दिक्कतें आई, तो सरकार उसको ध्यान में रखते हुए ईसीएलजीएस स्कीम के अंदर उसका जो दायरा है, उसकी जो मियाद है, उसको और ज्यादा बढ़ा सकती है और कुछ और उसमें छूट भी दे सकती है, जिससे ज्यादा लोग जो है उस स्कीम का फायदा उठा पाए। इसके अलावा एक और जो बजट के अंदर ऐलान हो सकता है कि कार्बन इमिशन को कम करने के लिए और पर्यावरण को बचाने के लिए जो कॉर्पोरेट जो है ईएसजी फ्रेमवर्क के अंदर इन्वेस्टमेंट करेंगे, निवेश करेंगे, वहां पर इंटरेस्ट सबवेंशन जैसी चीजें जो है वहां पर दी जा सके, बैंकों के द्वारा उनको छूट दी जा सके। तो ये बड़े बड़ी तीन चीजें हैं जो उम्मीद की जा रही है कि Banking Sector से जुड़ी हुई बजट के अंदर हो सकती है। इसके अलावा एक और जो, जो बैंकों के द्वारा भी विश लिस्ट में कहा गया है कि जो होम लोन के अंदर ब्याज की छूट होती है उसमें बढ़ोतरी दी जाए, तो उसके साथ साथ ये भी जो विश लिस्ट के अंदर है चीजें डाली गई है और हमारे सोर्सेज से मुताबिक इनके, इनको लेके बजट के अंदर ऐलान हो सकता है।
है आपके लिए बजट को लेकर Banking Sector के लिए काफी कुछ बेहतरीन स्कीम्स और इंटरेस्टिंग डेवलपमेंट होने की तैयारी में है। आइए अनुराग, धन्यवाद, ये बेहतरीन हमारे हमें खबर देने के लिए। एक चीज और बताइए अनुराग, आप तो इंश्योरेंस सेक्टर देखते हैं, इंश्योरेंस के लिए कुछ नहीं हो रहा बजट में, वहां से भी कुछ बढ़िया तगड़ी खबर निकालिए।
इंश्योरेंस हो रहा है ना सर, हमारी हम, हमारी सीरीज है तो अभी banking के लिए अगली बार जब आपसे मुलाकात होंगे तब इंश्योरेंस के अंदर क्या बड़े ऐलान हो रहे हैं वो बताएंगे। पिछली बार हमने सबसे पहले बताया था कि बजट के अंदर इंश्योरेंस की जो एफडीआई लिमिट है वो बढ़ सकती है।
यस, करेक्ट,
सबसे पहले बजट आने से 20-22 दिन पहले हमने बताया था और वो वैसा ही ऐलान हुआ। तो इंश्योरेंस के अंदर भी जो डेवलपमेंट है बजट में हो सकते हैं वो आने वाले दिनों में दर्शकों को बताया जाएगा।
वही तो वही तो याद दिलाने के लिए बोला मैंने कि पिछली बार आपने जो बड़ा कमाल किया था और ये बड़ी टॉप स्टोरी थी बजट में कि किस तरह से इंश्योरेंस में एफडीआई 74% हो रही, जो सबसे पहले आपने बताई, वो कभी कभी जामवंत को हनुमान को याद दिलाना पड़ता है भाई आप में ताकत क्या है। तो अनुराग जी की ताकत जरा एक बढ़िया दमदार स्टोरी इंश्योरेंस सेक्टर की भी निकालिए, उसका इंतजार रहेगा। फिलहाल धन्यवाद अनुराग, बहुत बढ़िया स्टोरी देने के लिए Banking Sector पर। आइए।